YouTube ऐप पर घंटी बजाओ और Khabrain Abhi Tak की हर खबर की अपडेट पाओ।
आगे बढ़ते हैं खबरों में। पौड़ी में पिछले चार सालों से बजट के अभाव में रुके हुए निर्माणाधीन कलेक्ट्रेट परिसर का निर्माण अब जल्द से जल्द पूरा हो जाएगा और अब तक रुके निर्माण कार्य के चलते अधूरा कलेक्ट्रेट परिसर जहां शराबियों का अड्डा बना हुआ था, वहीं इस परिसर पर अवैध कब्जे भी शुरू होने लगे थे, जिस पर एक बार फिर से परिसर का निर्माण कार्य शुरू होने जा रहा है। इन तमाम चीज़ों को ध्यान में रखते हुए और अब तक परिसर निर्माण में कुल चार करोड़ तिरानवे लाख रुपए का बजट खर्च किया जा चुका है। इस धनराशि में परिसर का निर्माण पूरा हो जाना चाहिए था, लेकिन वक्त पर बजट न मिलने से विभाग द्वारा रिवाइज एस्टिमेट शासन को भेजा जाता रहा, जिस पर अब तक एक करोड़ नब्बे लाख रुपए की अतिरिक्त बजट की मांग की गई है, जिसमें पूरा कलेक्ट्रेट परिसर बनकर तैयार हो जाएगा। तो कलेक्ट्रेट परिसर जिसका निर्माण हो जाना चाहिए था और जो बजट उसके लिए तय किया गया था, अब बजट उससे आगे पहुंच चुका है। और अगर अभी की बात की जाए तो इसको लेकर बहुत सारे सवाल भी उठ रहे हैं और इसमें अगर बात की जाए तो पहले से ज़्यादा बजट खर्च हो रहा है, लेकिन अब उम्मीद है कि जल्द से जल्द पौड़ी में जो कलेक्ट्रेट परिसर, जो कैंपस बनना है कलेक्ट्रेट के लिए, वो जल्द पूरा हो जाएगा।
जी, आज की पूर्व में चार सौ बानवे लाख की स्वीकृति हुई थी, उसमें कुछ कारणवश कुछ चीज़ें बढ़ गई थी, इसमें कार्य पूरा नहीं हो पाया था, तो इसकी रिवाइज डीपीआर गवर्नमेंट से सैंक्शन हो गई है और इस वित्तीय वर्ष के लिए हमें एक करोड़ रुपया और मिला है, जिसके हम टेंडर कर चुके हैं। कल ही हमने उसकी ऑनलाइन टेंडर की प्रक्रिया की है, जो कि दो तारीख को टेंडर ये खोले जाएंगे।
कब तक उम्मीद करें कि कलेक्ट्रेट
ये दो तारीख को खोले जाएंगे, उसके बाद कार्य स्टार्ट होने के लगभग नौ दस महीने के अंदर हम इसको कंप्लीट कर देंगे।
इसका टेंडर लग गया है, एक करोड़ रुपए मिल गए हमें और टेंडर दो तारीख को फाइनल हो जाएगा, तो दो, दो तारीख के बाद हम उसमें काम स्टार्ट करेंगे। तो इसको फेजेस में करेंगे, ये नहीं कि जितनी धनराशि हमारी आई है वो पूरी बिल्डिंग में लगाएं। हम पहले ज़रूरत के हिसाब से कि कलेक्ट्रेट हमारा कितने बिल्डिंग में जो मेन ऑफिसेज हैं इसके शिफ्ट हो जाएंगे, तो हम उस हिसाब से इस पर काम कर रहे हैं। तो जहाँ पे डीएम कार्यालय से लेकर जो मेन मेन कार्यालय है वो तीन चार महीने के अंदर यहाँ पे शिफ्ट कर लेंगे।